YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए, जैसे कि आपको पता ही है, हम जो अपनी तैयारी कर रहे हैं, ओल्ड पेपर हम देख रहे हैं, UGC NET की हम तैयारी कर रहे हैं। सब्जेक्ट हमारा इंग्लिश है, ओल्ड पेपर की हम तैयारी कर रहे हैं। ओल्ड पेपर हम सारे अपने कवर कर रहे हैं 2011 से कहाँ से कहाँ तक, 2011 से लेके 23 तक के सभी पेपर हमें अपने देखने हैं। 2011 से लेके 23 तक के सारे पेपर कवर करने हैं। तो 11 से 23 तक के अगर आपको ओल्ड पेपर चाहिए, प्रीवियस ईयर की बुक आपको चाहिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। बुक का जो प्राइस रखा गया है सौ रुपये रखा गया है। तो सौ रुपये में आपको 11 से लेके 23 तक सभी पेपर मिल जाएंगे। जो पेपर आपके लिए अवेलेबल है, एक तो आपका जो सब्जेक्ट आपका इंग्लिश सब्जेक्ट का है, लाइब्रेरी, लाइब्रेरी जो भी बच्चे आपके यहाँ जानने वाले जो फ्रेंड्स वगैरह होते हैं, रिलेटिव्स हैं, जो बच्चे लाइब्रेरी UGC NET library की तैयारी कर रहे हैं, लाइब्रेरी के ओल्ड पेपर भी आपके लिए अवेलेबल हैं। दोनों मीडियम में, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपके ओल्ड पेपर आपको मिल जाएगा। अगर आप हिंदी में प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हिंदी वाले परचेज़ कर सकते हैं। अगर आप इंग्लिश मीडियम, आपने इंग्लिश रखा है, इंग्लिश में आप तैयारी कर रहे हो तो इंग्लिश वाले पेपर आप परचेज़ कर सकते हो। और दूसरा है आपका पॉलिटिकल साइंस। पॉलिटिकल साइंस के ओल्ड पेपर भी आपको मिल जाएंगे 11 से लेकर 23 तक। प्राइस सभी का सेम रखा गया है, सौ रुपये में आपको मिल जाएंगे। चलिए, आज जो हम पेपर अपना स्टार्ट, आपको पता ही है, सबसे पहले जो ओल्ड पेपर, हम किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, एग्ज़ाम की तैयारी करने से पहले हम ओल्ड पेपर अपना देखते हैं, यानी जो प्रीवियस ईयर के पेपर होते हैं वह हम अवश्य देख के जाते हैं, जिससे क्या होता है हमारा, हमें पता चलता है क्वेश्चन का पैटर्न। तो आप भी याद से अपने जो 11 से 23 तक के जो पेपर है वो आप देख के जाना। और एक तो आपको इससे अगर आप तैयारी कर रहे हो, जैसे आप जो आपका कंटेंट होता है, यानी जो सिलेबस आपका, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपने अपनी प्रिपरेशन किया है, then आप 10 ईयर निकालोगे तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आपने कितनी तैयारी की है, आपको पता चलता रहेगा। चलिए अब हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का जो हमारा पेपर है, ये पेपर है हमारा पेपर 2, जो आपका दिसंबर 2020 और जून 2021 का ये आपका पेपर है। तो चलिए, ये आपका दिसंबर और जून में जो आपका पेपर हुआ था जून में, चलिए इसका देखते हैं अब क्या इसमें दिया गया है क्वेश्चन। चलिए आगे देखते हैं। 11 से स-, अगर आपको ओल्ड पेपर सारे अपने देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट से जाकर आप UGC NET जो इंग्लिश का फोल्डर बना है अलग से, उस पर जाकर आप अपना देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियो मिल जाएगी, 11 से लेकर 23 तक के सारे पेपर आपको मिल जाएंगे।
चलिए आगे अब आपको दिया गया फर्स्टली क्या दिया गया आपका पैसेज आपका आता है, तो पैसेज से आपके क्वेश्चन बनेंगे। सबसे पहले आपको जो पैसेज है, चलिए पैसेज देखते हैं, पैसेज से ही आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं। Read the passage, read the following passage and answer the question that follow. Passage में दिया गया है what can be the use of a poetry that has no true subject except the poet's own selfhood. The traditional use of poetry in the Western world has been instruction through delight, where teaching has meant the common truth or common deception of societal tradition, and where aesthetic, aesthetic pleasure has meant a fulfillment of expectation founded upon past joy of the same design. Joy of the same design, but an individual psyche has its own accident which it needs to call truth, and its own necessity for self-recognition which requires the pleasure of originality, even if those pleasures depend upon a kind of lying against time and against the achievement of the past. The use of such poetry demands to be seen in a in a derealized way if it is to be seen more truly. यह है आपका हैरोल्ड ब्लूम ने द यूज ऑफ पोएट्री में से। चलिए अब इससे जो क्वेश्चन बनता है क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया आपका क्वेश्चन फर्स्ट क्या है, in the context of the above which is closest to being true. तो जो कंटेस्ट आपको ऊपर दिया गया इसमें से इसके जो क्लोज है वो कौन सा है, तो जो सत्य दिया गया है option A there can be no use of poetry, wrong. Option B poetry can have no true subject, wrong. Option C man may be the true subject of poetry, wrong. Option D the poet himself may be the subject. तो राइट आंसर क्या है, जो पोइट है इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन डी राइट होगा, the poet himself may be the subject. Next question है क्वेश्चन सेकंड। क्वेश्चन सेकंड में पूछा गया है what is meant by traditional use of poetry. तो इसमें पूछा गया है जो ट्रेडिशनल यूज ऑफ पोइट्री है उसका मतलब क्या है। तो मतलब आपसे पूछा गया है कि, कि उसका मतलब क्या है, ट्रेडिशनल जो यूज है किसका, पोइट्री का। Option A promoting serious ideas, wrong. Option B promoting doubtful pleasure, wrong. Option C promoting joyous expectation, right. Option D promoting social honesty in life, wrong. Right answer क्या है आपका, ऑप्शन सी राइट होगा, promoting joyous expectation. Question second का ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड।
If selfhood of a poet is the subject of poetry, then originality shall spring from. Option A, some truth of untruth, right. Option B, truth of self recognition, wrong. Option C, creating idle pleasures, wrong. Option D, reliving the past joys, wrong. Right answer क्या होगा इसका? ऑप्शन ए राइट है, some truth of untruth, some truth of untruth. Next, अब आपका फिर से आपका जो एक पैसे ये पोयम वाला आपका है, अब आपकी आती है पोयम। इस पोयम से आपके क्वेश्चन बनेंगे। चलिए इसको पढ़ते हैं। Read the following poem and answer the question that follow. No worst there is no, there is none. No worst there is none. Pitch is past pitch of grief. More pangs will scold at four pangs will the ring comforter where where is your comforting Mary, mother of us, where is your relief? My cries have hearts long huddle in a man a chief woe world sorrow on an age old anvil wins and sing. Then lull, then leave of fury and shriek, no lingering. Let me he fell force, I must be brief. The mind, mind has mountains, cliff of fall frightful, sir, no man fathomed, hold them cheap. May who ne'er hung there, nor does long our small durance deal with that step or dip. Here creep rich under a comfort, search in a whirlwind. All life that death does end, and each day dies with sleep. तो ये गेरल्ड मैनली हॉपकिंस की आपकी पोयम थी। चलिए इससे जो रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, Which of the following best describe the meaning of the title of the poem? No worst there is none. तो इसमें पूछा गया है जो बेस्ट आपका इसमें से कौन सा है? Option A, it is not worst because there is nothing, wrong. Option B, nothing can be so much bad as this, right. Option C, no it's no it is worst as nothing is there, wrong. Option D, it is very bad as no one is there, wrong. Right answer क्या है आपका? ऑप्शन बी राइट है, nothing can be so much bad as this. Next question है question number fifth, beyond the intensity of known grief there can be. Option A, no grief than being experienced, wrong. Option B, only a new pain more painful, wrong. Option C, only the twisted known pains, right. Option D, the griefs beyond limits of pain, wrong. Right answer क्या होगा आपका? ऑप्शन सी होगा, only the twisted known pains. Question fifth का ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है sixth, Which two of the following are true. तो इसमें पूछा गया है इसमें से दो वे कौन से है जो सत्य है, तो दो आपको चुनना है जो सत्य है, ट्रू इसमें दिया गया है। ए है not all known the intensity और depth of suffering, right. B death does not put an end to our suffering, wrong. C suffering is seen as wind that hinder comfort, wrong. D suffering intensity और depth is in the mind, true. तो इसमें ए और डी आपका ट्रूथ दिया गया है, तो कौन सा ऑप्शन में आपको ए डी मिलता है? ऑप्शन ए है A and B only wrong, option B C and D only wrong, option C A and D only right, option D B and D only wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन सी। क्वेश्चन सिक्स का ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए आगे फिर से अब आपकी एक एक्सट्रैक्ट आपका आता है, एक्सट्रैक्ट से आपके क्वेश्चन बनेंगे। देखिए अगर आप ओल्ड पेपर निकालें, अगर आपने 2011 से 2011 से 23 तक के सारे पेपर आपने निकाल लिया, आपको पता चल जाएगा कौन से पेपर में क्या चेंज हुआ है। अभी तक हम जो पेपर कर रहे थे, पेपर क्या था हमारा, पेपर में लास्ट में आपका जो पैसेज आता था, एक आपका पैसेज आता था, उससे आपके थोड़े से क्वेश्चन बनते थे। लेकिन अब क्या आपने, अब जो 2020-21 वाला जो पेपर है, इसमें क्या देखने को मिल रहा है आपको, इसमें जो पैटर्न है आपका चेंज कर दिया गया। इसमें क्या आ रहा है, इसमें जो है आपका एक पैसेज आपने स्टार्टिंग में पढ़ा, एक पैसेज से आपके 3-4 क्वेश्चन बने, देन आपका फिर दूसरा पोयम आ गया, इसके बाद फिर आपका एक्सट्रैक्ट आ गया। तो इससे क्या हो रहा है, एक दो क्वेश्चन आपका बन रहा है सिर्फ, और फिर आपका नया पोएम या नया एक्सट्रैक्ट आपका बन रहा है। तो इसलिए आपको ओल्ड पेपर निकालने ज़रूरी है, जिससे आपको पैटर्न का पता चलता रहे कब क्या चेंज आपका हुआ है, किस तरह के क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ रहा है। तो देखिए दो हज़ार ग्यारह से 2011 से जो है आपके पेपर थे, तो इसमें बा-, बाद में आगे क्या इसमें चेंज आपका हुआ था। पहले आपके जो पेपर थे दो पेपर आपके होते थे, पे-, एक जो पेपर था आपका दो में पेपर आपके थे इसमें। अब आपका क्या हो रहा है, एक पेपर आपका आ रहा है, एक क्वेश्चन, एक पेपर था आपका 50 का, एक था 75 का। अब जो क्वेश्चन पेपर आपका आ रहा है इसमें 100 क्वेश्चन आपको मिल रहा है। पहले पेपर में पहले 50 क्वेश्चन थे, फिर 75 थे। चलिए अब देखते हैं, अब हमारा जो इसमें एक्सट्रैक्ट दिया गया है, read the following extract and answer the question that follow. तो एक्सट्रैक्ट क्या दिया गया आपका, justice was done and the president of the immortals in Aeschylean praise had ended his sport with tease and the d'Urberville knight and dames slept on it their tombs unknowing. The two speechless gazers bent themselves down to the earth as if in prayer and remained thus a long time absolutely motionless. The flag continued to wave silently. As soon as they had enough stand, they arose, joined hand again and went on. ये किसका है? थॉमस एडिटैज ओवर द डी ओबरबिल्स का ये एक्सट्रैक्ट आपका था। चलिए क्वेश्चन 7 है अब आपका, इससे बनता है जो How did the sport with Tess end. तो जो इसमें पूछा गया है जो स्पोर्ट विद टेस एंड, तो how did, option A she was hanged, right. Option B she was expelled from Winchester, wrong. Option C the tormentor married her, wrong. Option D she died an untimely death, wrong. Right answer क्या है आपका? ऑप्शन ए राइट है, she was hanged. Next question है question number eight, who are the two speechless gazers. तो इसमें पूछा गया है कि वो कौन थे जो इनके दो स्पीचलेस गैजर्स थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका question number eight. Option A Reverend James Clare and Mrs Brooks, wrong. Option B Liza Lou and Angel Clare, right. Option C Tess two parents, wrong. Option D Parson Treuenbrietzen and Mrs d'Urberville, ये भी आपका रॉन्ग है। तो राइट आंसर क्या है, कौन थे वे? ये थे आपका लीजा लू और एंजल क्लेयर। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। क्वेश्चन एट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब फिर से आपका एक्सट्रैक्ट आता है, इसमें दिया गया आपका read the following extract and answer the question that follow. तो इस एक्सट्रैक्ट से आपके क्वेश्चन बनेंगे, उनका आंसर देना है। चलिए पहले हम एक्सट्रैक्ट पढ़ते हैं। एक्सट्रैक्ट में पूछा क्या गया है, तो एक्सट्रैक्ट आपको दिया गया है the solemn tempest, the great globe itself, या all which it inherits shall dissolve and like this substantial peasant faded, leave not a wreck behind, we are such stuff as dreams are made on and our little life is rounded with a sleep. तो ये किसका है? शेक्सपियर, यानी जो टेम्पेस्ट था शेक्सपियर, ये वाला शेक्सपियर द टेम्पेस्ट का ये आपका एक्सट्रैक्ट दिया गया है। तो इसमें, इसमें जो आपका 2020-21 वाला आप पेपर देख रहे हो, इसमें क्या आपको देखने को मिल रहा है, यानी हर चैप्टर से कुछ ना कुछ, किसी से पोएम ले दी, किसी से पैसेज आपका ले दी, किसी से एक्सट्रैक्ट, इस तरह आपका उठा के रखा है। यानी हर चैप्टर से आपके क्वेश्चन बन रहे हैं। उसी से अगर आपने सिलेबस वाइज अपनी जो तैयारी है वो आपने पढ़ी होगी, तैयारी अच्छे से किया होगा, हर चैप्टर आपने अपना स्टडी किया हुआ है, तो आप इसके जो क्वेश्चन है वो इजीली कर पाओगे। चलिए क्वेश्चन नाइन था। क्वेश्चन नाइन में पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या, T his insubstantial peasant refers to. तो इसे रेफर किसे किया गया है? Option A the shutdown of Globe Theatre, wrong. Option B a non real performance, right. Option C the destroyed mother earth, wrong. Option D enactment with support structure, wrong. Right answer क्या होगा इसका? ऑप्शन बी राइट है, a non real performance. Question number nine का ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन टेन, We are such stuff as dreams are made on means. Option A, human life is full of imaginary colours, wrong. Option B, our life is a text of what happened, wrong. Option C, we are a bundle of past reality, wrong. Option D, there is no substance to human life, right. तो इसका राइट आंसर क्या है आपका? जो मीन्स है यानी there is no substance to human life, तो ह्यूमन लाइफ में क्या नहीं है, सब्सटेंस नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 11, In an apology for poetry, Sidney discusses the didactic function of poetry by comparing it to philosophy and option A, religion, wrong. Option B, aesthetic, wrong. Option C, history, right. Option D, ethics, wrong. Right answer क्या होगा आपका? ऑप्शन सी हिस्ट्री राइट होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है 12, according to Longinus which two of the following qualities apply to great poetry. तो अकॉर्डिंग टू जो लोंगिनस है, लोंगिनस के अकॉर्डिंग पूछा गया है कि वे दो क्वालिटीज क्या है जो अप्लाई होते हैं किस पर, ग्रेट पोएट्री यानी महान जो कवियाँ होते हैं उन पर जो क्वालिटी अप्लाई होती है लिंगस के, लोंगिनस के अकॉर्डिंग वो कौन सी क्वालिटी है। दो क्वालिटी आपको बतानी है। ऑप्शन नंबर पहला ए दिया गया आपका, it must be the work of genius and inspired person, right. इसमें इंस्पायर्ड जो पर्सन है राइट है। B, it must cause a feeling of melancholy in the reader, wrong. C है it must employ devices of rhetoric, right. D, it must play the selectively and on special occasion, wrong. तो इसमें ए और सी क्या है आपका करेक्ट दिया गया है। Choose the correct answer from the option given below. तो आपको करेक्ट ऑप्शन आपको चुनना है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। Option A, A and B only, wrong. Option B, A and C only, right. Option C, B and D only, wrong. Option D, C and D only, wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन बी करेक्ट होगा, ए और सी इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 13, क्वेश्चन नंबर 13 है, in the function of criticism T S Eliot attacked J Middleton Murry and similar critics for being devotees of what he called. Option A, the inner voice, right. Option B, the romantic impulse, wrong. Option C, the symbol hunt, wrong. Option D, the muses mystery, wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन ए राइट होगा, the inner voice. Question number 13 का ऑप्शन ए राइट है, the inner voice. Next question है 14।
Who among the following compared the mind in creation to a feeding quail? Option A Wordsworth wrong, option B Coleridge wrong, option C Shelley right, option D Keats wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी शैली राइट होगा। क्वेश्चन 14 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। नेक्स्ट क्वेश्चन है 15, Who among the following considered paraphrase as a heresy? Option A Percy Lubbock wrong, option B Edmund Wilson wrong, option C L A Richard wrong, option D Cleanth Brooks right. तो राइट आंसर क्या है जो फॉलो करता है किसको? पैरापैराज इज अ हेरेसी, ये आपका क्लीनिथ ब्रुक्स है। ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन 15। नेक्स्ट 16 क्वेश्चन है, एम्पेरिसिस्ट लिंग्विस्टिक is concerned with. जो एम्पेरिसिस्ट लिंग्विस्टिक है वो कंसर्न क्या करता है, किसके साथ कंसर्न है? Option A investigation of the human mind wrong, option B directly observable sense data right, option C reason as a determinant of inquiry wrong, option D initiate language knowledge wrong. तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन बी राइट है, directly observable sense data. Next question है 17, in a Noam Chomsky definition of grammar which two features are draw from mathematics. तो नोम चॉम्स्की की जो डेफिनेशन है ग्रामर विच टू फीचर, इसमें टू फीचर पूछे गए किसके, यानी मैथमेटिक्स से। और ए इसमें दिया गया आपका कॉम्प्लेक्सिटी रॉन्ग, बी है abstraction wrong, C transformation right, D generation ये भी राइट। तो इसमें कौन कौन सा सही है? ट्रांसफॉर्मेशन और जनरेशन करेक्ट होगा। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन आपको चुनना है। Option A A and B only wrong, option B A and C only wrong, option C B and D only wrong, option D C and D only right. तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन डी राइट है, सी और डी यानी ट्रांसफॉर्मेशन और जनरेशन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18, potato is a sixteen century borrowing into English from. जो पोटैटो है वो 16वीं शताब्दी से आपका है, तो इनटू इंग्लिश फ्रॉम तो कहाँ से? ऑप्शन ए है स्पेनिश से, Spanish right, option B French wrong, option C German wrong, option D Norwegian wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? Option A Spanish right answer होगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन 18। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19, Who among the following represent the global spread of English diagrammatical as three concentric circle? Option A David Crystal wrong, option B Jenny Cheshire wrong, option C Braj B Kachru right, option D Salikoko Mufwene wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन सी राइट है, ब्रज बी कचरू, ब्रज बी कचरू इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty, Who among the following is the founder of the Survey of English Uses S E U? तो इसमें फाउंडर पूछा गया है किसका, जो सर्वे ऑफ इंग्लिश यूजेस का है। तो ऑप्शन ए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। Option A Randolph Quirk right, option B Henry Watson Fowler wrong, option C Michael Swan wrong, option D Brian Garner wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन ए राइट है, रैंडोल्फ क्विर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty one, Who is the author of the short story Beethoven was one sixteen black? तो इसमें पूछा गया है लेखक पूछा गया है किसका, यानी जो short story, very important question है आपका, शॉर्ट स्टोरी किसकी, जो शॉर्ट स्टोरी होती है बेथोवन जो one sixteen one sixteen black आपकी है, तो किसकी थी ये, इसके जो ऑथर है लेखक है वो कौन थे? Option A J M Coetzee wrong, option B Nadine Gordimer right, option C Henry Brink wrong, option D Bessie Head wrong. तो कौन थे? नेडीन गोर्डिमर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty two, arrange the following text in the chronological order of publication, यानी काल क्रम अनुसार आपको लगाने हैं किसमें, जो पब्लिकेशन के अकॉर्डिंग, यानी किसका पहले पब्लिकेशन हुआ उसके अकॉर्डिंग इसको लगाना है। ऑप्शन ए, ए दिया गया अब आपका the breeze cooled my back, B sexual politics, C gender trouble, D the feminine mystique. ये आपको दिया गया चार। तो इसमें इसमें जो अरेंज करना है सबसे पहले होगा द फेमिनिन माइस्टिक्यू, इसके बाद होगा sexual politics, then the breeze cooled my back, फिर आएगा जेंडर ट्रबल। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है ये आपका बना D B A C, option B right answer है ट्वेंटी टू का। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty three, Who is the author of the essay Lear Tolstoy and the Fool? तो इसमें पूछा गया ऑथर पूछा गया किसका, जो एसे है Lear Tolstoy and the Fool का, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ऑप्शन नंबर ए। तो ऑथर कौन था? Option A Aldous Huxley wrong, option B George Orwell right, option C Virginia Woolf wrong, option D Somerset Maugham wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी राइट है, George Orwell, George Orwell right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty four, Which of the following poems by Robert Browning contains the lines Our interest on the dangerous edge of things, the honest thief, the tender murderer, the superstitious atheist dash? Option A, A Death in the Desert, wrong. Option B, Count Gismond, wrong. Option C, Bishop Blougram's Apology, right. Option D, Love Among the Runs, wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन सी राइट होगा, Bishop Blougram's Apology. Next 25 question है, who among the following edited the Cornhill magazine. तो जो एडिटेड इसमें पूछा गया तो किसने एडिटेड किया था, किसको, जो कॉर्नहिल मैगजीन है। Option A Charles Dickens, wrong. Option B Lewis Carroll, wrong. Option C William Makepeace Thackeray, right. Option D Anthony Anthony Trollope, wrong. तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन सी राइट है, William Makepeace Thackeray. Next question है 16 क्वेश्चन है, which of the following novel has it epigraph taken from the Katha Upanishad? Option A The Island of Doctor Moreau by H G Wells, wrong. Option B The Razor Edge by Somerset Maugham, right. Option C Point Counterpoint by Aldous Huxley, wrong. Option D A Room with a View by E M Forster, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी राइट होगा, The Razor Edge by Somerset Maugham. Next question है 27, who is the author of essay What is not literature? ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो इसका ऑथर पूछा गया है किसका, व्हाट इज नॉट लिटरेचर का। ऑप्शन ए है ए डी हिराचजर, ये आपका राइट है। B Paul Ricoeur, wrong. Option C Hans Georg, wrong. Option D Terry Eagleton, wrong. तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन ए है E D Hirach. Next question है 28, Erich Erich Auerbach Mimesis 1946 ends with at chapter on. Option A Virginia Woolf's To the Lighthouse, right. Option B Wyndham Lewis The Apis of God, wrong. Option C James Joyce Ulysses, wrong. Option D George Eliot's Middlemarch, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन ए राइट होगा, Virginia Woolf's To the Lighthouse. Next question है 29, Which of the following cluster is associated with what Julia Kristeva terms the semiotic?
Option A authority order and patriarchy wrong. Option B displacement slippage and condensation right. Option C repression control and normalcy wrong. Option D logic reason and power wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी राइट है, displacement slippage and condensation. Next question है thirty, which two works in the following list are written by Aphra Behn. तो इसमें पूछा गया है कि दो वर्क इसमें जो दो कार्य थे जो रिटर्न किसके द्वारा, यानी जो लिखा गया था एफ्रा बेहन ने, तो जो लिस्ट थी वो कौन कौन सी थी कि किस किस का इसमें था। तो कार्य है पहला ए है रोवर राइट, दूसरा ओर्नोकोक ये भी सही है, third Soldier's Fortune wrong, fourth the Princess of Cleve wrong. तो इसमें कौन कौन सा सही है? ए और बी आपका सही होगा जो कि ऑप्शन ए में है। क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन ए राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन। थर्टी वन क्वेश्चन है which two of the following are works by Gustave Flaubert. A the Temptation of Saint Anthony right, B Old Goriot wrong, C Thérèse Raquin wrong, D Sentimental Education correct. तो इसमें ए और डी आपका करेक्ट होगा, राइट आंसर होगा इसका option number C. Question thirty one का ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty two, which two of the following conform to liberal humanist thought. A O A दिया गया इसमें literature transcend the limits of the age of its origin and so is timeless right. B literature is untouched by the essential human nature which is unchanging wrong. C literature is devoid of any purpose to enhance life और promote human values wrong. D identify is a unique essence unaffected by environment and society right. तो इसमें कौन कौन सा ए और डी आपका करेक्ट होगा। ऑप्शन ए इसमें करेक्ट आंसर आपको चुनना है जो ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए है A and C only wrong, option B B and C only wrong, option C A and D only right, option D B and D only wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी राइट है, ए और डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty three, which two of the following conform to Northrop Frye's typology of literature. A A दिया गया इसमें अब आपका Mythos of Spring comedy right, B Mythos of Summer satire wrong, C Mythos of Autumn tragedy right, D Mythos of Winter romance wrong. तो इसमें करेक्ट आंसर आपको चुनना है जो ऑप्शन दिया गया है। तो कौन कौन सा ए और सी आपका सही है, ए और सी आपको ऑप्शन सी में मिला, ऑप्शन सी ही राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty four, क्वेश्चन नंबर 34 है, which which two of the following rights does A D Hope address through his poetic response in a book of answer? A. Tolstoy, right. B. Dostoevsky, wrong. C. Mallarme, right. D. Goethe, ये भी आपका रॉन्ग। तो ए और सी क्या है इसमें करेक्ट आपका है। चलिए ऑप्शन देखते हैं कौन सा ऑप्शन में ए सी दिया गया, ऑप्शन डी में, तो इसका ऑप्शन डी ही राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 35, Which two of the following are true according to the documentation style prescribed by the 8th edition of the MLA Handbook? A. If the title page of a book contains an imprint as well as the publisher name, omit the imprint and use the publisher name. Correct. B. While giving a URL, copy it from the web browser but omit HTTP or HTTP. ये रॉन्ग है। ऑप्शन सी, ये दोनों आपके सही है। सी है it if a quotation extend to more than 5 lines, set it off from the text as block intended an inch from the left margin. Wrong. D. Long title should be abbreviated using the first letter of keywords typed in uppercase without intervention space. Wrong. तो इसमें ए और बी आपका करेक्ट है, जो कि आपका ऑप्शन ए है। तो क्वेश्चन 35 का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 36, Which two of the following are highlighted in relation to specific historical moments by Stephen Greenblatt? A. Crisis of meaning, wrong. B. Circulation of meaning, correct. C. Production of meaning, right है। D. Deferral of meaning, wrong. तो इसमें करेक्ट आंसर आपको चुनना होगा ऑप्शन से, तो बी और सी आपका सही होगा, सर्कुलेशन ऑफ मीनिंग और प्रोडक्शन ऑफ मीनिंग। तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी राइट है, B and C only. Next question है question number 37, Who among the following belong to the Chicago School of Critics? A. A R S Crane, right. B. E M W Tillyard, wrong. C. Elder Olson, right. D. Allen Tate, wrong. तो इसमें ए और सी आपका करेक्ट होगा। ए सी आपका ऑप्शन ए में है, ऑप्शन ए ही करेक्ट आंसर है 37 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 38, Which of the following poems contain John Donne's famous conceit bringing a parallel between lovers and the hands of a compass? A. Negative love, wrong. B. Lovers infinitences, wrong. C. A valediction forbidding mourning, right. D. A valediction of weeping, wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन सी राइट है, A valediction forbidding mourning. Next question है 39, Arrange the following essay in the chronological order of publication. A है T S Eliot the function of criticism, B Edgar Allan Poe the philosophy of composition, C Henry James the art of fiction, D Virginia Woolf modern fiction. तो चूज करना आपको करेक्ट ऑप्शन जो आपको दिया गया है। तो इसका जो सीक्वेंस होगा वो क्या बनता है, सबसे पहले आपका आएगा B Edgar Allan Poe the philosophy of composition, इसके बाद आएगा आपका Henry James the art of fiction, then आएगा वर्जीनिया वुल्फ मॉडर्न फिक्शन, इसके बाद T S Eliot the function of criticism. तो इसका सीक्वेंस बनता है B C D A, option C right है 39 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 40, arrange the following journals in the chronological order in which they started publication. तो इसमें क्वेश्चन में पूछा गया है जो अरेंज करना आपको जो जर्नल है वो कालक्रम अनुसार यानी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इस जो पब्लिकेशन का। तो पहला ए है the Tatler, B the Examiner, C the Review और D the Spectator. Important question है, तो इसे अरेंज करना है कालक्रम अनुसार। तो सबसे पहले इसमें क्या आएगा, सबसे पहले तो इसमें सबसे पहले आया आपका द रिव्यू, द रिव्यू के बाद आता है द टैटलर, और द टैटलर के बाद द एग्जामिनर, और द एग्जामिनर के बाद स्पेक्टेटर। तो इसका जो राइट आंसर आपके दो ऑप्शन दिया गया सी और डी, दोनों के दोनों इसमें क्या है करेक्ट है। या तो आप बी पहले लिख लीजिए या फिर डी आप पहले लिख लीजिए। तो इसका क्वेश्चन फोर्टी का ऑप्शन दो आपके सही है, ऑप्शन नंबर सी और option number D. Next question है forty one, Given below are two statement, one is labeled as assertion A and the other is labeled as reason R. तो असर्शन आपको दिया गया, असर्शन क्या देता है, post modern narrative focus on the indeterminate and unstable nature of textuality and subjectivity. Reason है post Postmodern narrative acts regard narratives and characters as tentative representative of writing and identity. In light of the above statement, choose the correct answer from the option given below. तो इसमें असर्शन और रीजन दोनों के दोनों ट्रू है, सत्य है, और जो रीजन है वो असर्शन की सही तरह एक्सप्लेनेशन भी दे रहा है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन ए हो जाएगा, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of A. Next question है question number 42, given below are two statement. दो स्टेटमेंट आपको दी गई है। स्टेटमेंट फर्स्ट में पूछा गया in Waiting for Godot it is a Vladimir who question the boy who comes from Godot towards the end of the two acts. Statement second है in Waiting for Godot is Estragon who say nothing happens, nobody comes nobody goes, it's awful. तो इसमें जो स्टेटमेंट आपको दी गई दोनों स्टेटमेंट क्या है आपकी ट्रू दी गई है, दोनों आपकी सत्य है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन हो जाएगा both statement first and statement second are true. Next question है 43, Given below are two statement, दो स्टेटमेंट आपको दी गई है। स्टेटमेंट फर्स्ट है New historism stipulate that teleological conditions of history have to be achieved. Statement second, new historism neither denies nor accept totalization exploration of historical events. तो इसमें स्टेटमेंट फर्स्ट जो है वो आपकी ट्रू दी गई। स्टेटमेंट फर्स्ट क्या है? ट्रू है, लेकिन स्टेटमेंट सेकंड आपकी फॉल्स है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी है, statement first is true but statement second is false. Next question है 44, what was poor Yorick in Hamlet. तो पुअर योरिक पूछी गई है, हैमलेट में कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A jester right, option B actor wrong, option C soldier wrong, option D gravedigger wrong. तो कौन था? ये था आपका जेस्टर, ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 45, which of the following word letter to a sound that is associated with a particular meaning? Option A phoneme wrong, option B phonic substance wrong, option C phonestheme right, option D phonemoid wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी राइट है, फोनेस्थीम, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, क्वेश्चन नंबर 46 है, Who among the following Dickens character appears as a ghost? Option A Daniel Quilp, option B Dora Sne Dora Spenlow wrong, option C Esther Summerson right, option D Jacob Marley. तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा, एस्थर समरसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 47, Virginia Woolf's Orlando opens in 1588 and Orlando, a 16th year old boy, writes a poem called. तो इसको क्या कहा गया था? तो इस पोएम को क्या बोला जाता है? ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है। Option A the evergreen tree wrong, option B the poison tree wrong, option C the oak tree. क्या बोला जाता है? ओक का ट्री, यानी ओक का जो पेड़ होता है। Option D the magic tree wrong. तो क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता था the oak tree. Next question है 48, what function of English is explained by the use of English in India as a link language along with the first language by stable bilinguals in well defined social context? Option A complementary wrong, option A complementary right, option B supplementary wrong, option C auxiliary wrong, option D equative wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन ए राइट है, कम्प्लीमेंट्री राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 48 का ऑप्शन ए कॉम्प्लीमेंट्री राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, Who among the following is said to have believed that the Persian Gulf War 1990-91 never happened? Option A, Zygmunt Bauman, wrong. Option B, Jean Baudrillard, right. Option C, Jacques Derrida, wrong. Option D, Jurgen Habermas, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी राइट है, जीन बोड्रियार्ड, जीन बोड्रियार्ड राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 50, What 19th century philosophical term of Russian origin did Friedrich Nietzsche use to describe the disintegration of traditional morality in Western society? Option A, absolutism, wrong. Option B, cynicism, wrong. Option C, nihilism, right. Option D, anarchism, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी राइट है, निहिलिज्म। क्वेश्चन नंबर 50 का option C nihilism right answer होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 51, Which of the following statement is true of the working group set up the University Grants Commission in 1978 to study the medium of instruction in higher education? Option A, it recommended a quicker switchover of the medium of instruction from English to Indian language is wrong. Option B, it observed that English need not to be displaced at the, as the medium of instruction, although regional languages were quite ready to take over its function. Wrong. Option C, it argued that English as a highly developed language was best situated for India as I India is industrial and scientific progress. Right. Option D, it asserted that English and the potential to further polarize an already divided nation along socio-economic and intellectual fault lines. Wrong. तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन सी राइट है। It argued that English as a highly developed was best suited for India is industrial and scientific progress. Next question है 52, In comparative in comparative philology and sometimes in modern phonology, what is the term used to refer to the deletion of a vowel within a word? Option A, apheresis, wrong. Option B, equideletion, wrong. Option C, paradigm, wrong. Option D, syncope, right. तो राइट आंसर क्या होगा इसका? सिनोप आपका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 53, Which of the following statement best describe Terry Eagleton's view on literature? Option A, it is involved in the reproduction of the dominant social order. Right. Option B, its raison d'etre is to reflect the social reality directly. Wrong. Option C, its primary purpose is to produce beauty and pleasure. Wrong. Option D, it is closely allied to religion in its significance and seriousness. तो wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन ए राइट होगा। It is involved in the reproduction of the dominant social order. Next question है 54.
क्वेश्चन नंबर 54 है, Which of the following are true performance as used in linguistic theory? तो ए आपको दिया गया it is analogous to the social concept of language, wrong. B it refers to the specific utterances of individual native speakers in actual situation, right. C it is an initiate grammar that suggest humans universal ability to use language, wrong. D it includes hesitation and unfinished structure arising out of psychological difficulties action upon the speaker, action upon the speaker, right. तो इसमें बी और डी आपका करेक्ट होगा। चलिए देखते हैं कौन सा ऑप्शन में आपको बी डी मिलता है। ऑप्शन नंबर डी, क्वेश्चन 54 का ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 55, Which among the following are the workers are the works of George Gissing? तो जॉर्ज वर्क्स जो गिसिंग था उसके जो कार्य थे वो क्या था? A New Grub Street, New Grub Street, right. B Agnes Grey, wrong. C the old the old woman, right. D Mary Barton, ये भी गलत। तो ए और सी क्या है आपका करेक्ट है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, ए सी ओनली करेक्ट होगा, जो जॉर्ज गिसिंग के जो कार्य थे, वर्क थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 56, Which of the following are novels by Ian McEwan? A A है एटोनमेंट, राइट। द बी है the man with two left feet, wrong. C the child in time, right है। D the Rackle papers, wrong. तो ए और सी आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 56 का ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 57, Which of the following are poems by Nissim Ezekiel that make fun of Indians' use of English? A. Goodbye, Goodbye Party for Miss Pushpa, TSB Philosophy. Right. B. Very Indian Poem in Indian English. Wrong. C. Javi's Wedding in Bombay. Right. D. E. A और सी आपका इसमें राइट है। ए और सी, ए करेक्ट है, ए फिलोसफी रॉन्ग है और very Indian poem in English ये भी आपका सही है। सी है Javi's wedding in Bombay wrong. E poet lover Bedwetcher wrong. तो इसमें ए और सी आपका करेक्ट होगा। ए सी करेक्ट है। ए सी आपको ऑप्शन सी एक question number A, option number A में मिलता है। ऑप्शन ए ही राइट आंसर होगा 57 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 है मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन है। मैच करना आपको लिस्ट फर्स्ट को विद लिस्ट सेकंड, तो मिलान करना है सूची फर्स्ट का सूची सेकंड के साथ।
चलिए इसमें लिस्ट फर्स्ट में आपको ऑथर दिया गया, लिस्ट सेकंड में टेक्स्ट आपको दिया गया, तो ऑथर का टेक्स्ट से आपको मैच करना है। सबसे पहले दिया गया सीन ओ केजी, ये हो जाएगा जूनो एंड द पेकॉक। फिर है बी डायलन थॉमस, डायलन थॉमस हो गया अंडर मिल्कवुड। और इसके बाद है जो सी टेरेंस रेटिंगटन हो जाएगा द विंसलो बॉय, और आर्नोल्ड वेस्कल होगा I am talking about Jerusalem, और ई है जे एम सिंगी, ये आपका हो जाएगा in the shadow of the glen, in the shadow of the glen. तो इसका जो सीक्वेंस बनता है ये आपका बना ए का थर्ड, बी का फिफ्थ, सी का सेकंड और डी का फर्स्ट, ई का fourth. Option number C right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नाइन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है, मैच करना है इसमें भी लिस्ट फर्स्ट को लिस्ट सेकंड के साथ मिलान होगा इसमें लिस्ट फर्स्ट का लिस्ट सेकंड से। तो चलिए मैच, इसमें पहला दिया गया लिस्ट फर्स्ट फर्स्ट लाइन और लिस्ट सेकंड आपकी पोइट, यानी कौन सी कवि की पहली लाइन क्या थी उससे मैच करना है। तो पहला आपको दिया गया courage the said and pointed towards the land, towards the land, तो ये आपका हो जाएगा Alfred Tennyson, Alfred Tennyson. B है I am poor, B I am poor brother Lippo by your leave, ये हो जाएगा आपका रॉबर्ट ब्राउनिंग। सी है I kept this morning mornings meaning, morning meanings, तो ये आपका हो जाएगा सी, सी जो था ये मिलेगा इससे आपका जी एम हॉपकिंस से। नेक्स्ट अब है D look in my face my name is might have been, तो यह हो जाएगा डी जी रोसेटी। ई है the sea is calm tonight, the ये हो जाएगा मैथ्यू अर्नोल्ड। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है ये बना ए का सेकंड, बी का फिफ्थ, सी का फर्स्ट, डी का थर्ड, ई का fourth. Option number D right है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है, मैच करना आपको लिस्ट फर्स्ट को लिस्ट सेकंड के साथ। लिस्ट फर्स्ट कैरेक्टर और लिस्ट सेकंड नोवेल दिया गया है, तो कौन से नोवेल का कौन सा कैरेक्टर है ये आपको मैच करना है। ए दिया गया है विंस्टोन स्मिथ, ये आपका हो जाएगा नाइनटीन एटी फोर का। पोल मोरेल, पोल मोरेल है सन्स एंड लवर्स का। विस्की प्राइस्ट, विस्की प्राइस होगा the power and the glory, और लियोपार्ड ब्लूम है यूलिसिस का। लास्ट बचता है ई पोल पेनीफेदर, पोल पेनीफेदर हो गया डिक्लाइन एंड फॉल। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए राइट है, ए का थर्ड, बी का फर्स्ट, सी का फिफ्थ, डी का सेकंड, ई का फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, Arrange the following language areas of the human brain in the order in which they involve in hearing, understanding and saying a word. तो इसमें दिया गया saying a word. A arcuate fasciculus, B anterior speech cortex, C motor cortex, D posterior speech cortex. तो इसका, इसको आपको अरेंज करना है। तो सबसे पहले क्या आया, पोस्टीरियर स्पीच कोर्टेक्स आएगा, then arcuate fasciculus, then B anterior speech cortex और इसके बाद मोटर कोर्टेक्स। तो इसका सीक्वेंस बना D A B C. Question 61 का ऑप्शन ए डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 62, choose the right chronological sequence of the publication of the following books. तो आपको राइट इसमें सीक्वेंस बताना है पब्लिकेशन का। A Margaret Atwood the Handmaid's Tale, B Alice Walker the Colour Purple, C Doris Lessing the Golden Notebook, D Toni Morrison the Bluest Eye. तो इसका सीक्वेंस क्या बनेगा, सबसे पहले Doris Lessing the Golden Notebook, इसके बाद आया Toni Morrison the Bluest Eye, then आया Alice Walker the Colour Purple और इसके बाद आएगा Margaret Atwood the Handmaid's Tale. तो इसका जो सीक्वेंस बना ये बनता है C D B A. Question number 62 का ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 63। क्वेश्चन नंबर 63 दिया गया, arrange the following terms chronological order of their use in literary theory. A first है गाइनेसिस, सेकंड स्क्रिप्टिबल, थर्ड नेग्रीट्यूड और फोर्थ है पैराटेक्स्ट। फोर्थ दिया गया आपका पैराटेक्स्ट। तो फोर्थ नंबर के पे क्या है आपका पैराटेक्स्ट दिया गया है। चलिए इसमें जो आप क्वेश्चन नंबर 63 का कोई सा भी ऑप्शन आपका करेक्ट नहीं दिया गया है। ऑफिशियल आपको आंसर मिले हैं, ऑफिशियल आंसर की सही आपके आंसर लगे हुए हैं। आंसर जो है आपके ऑफिशियल आपको दिया गया है, कुछ भी इसमें आपका एक्सट्रा ऐड नहीं किया गया है, इसमें कोई भी ऑप्शन आपका करेक्ट नहीं दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64, given below are two statement. दो स्टेटमेंट आपको दी गई है। स्टेटमेंट फर्स्ट है, unlike scientific research literary research does not have specific materials for investigation and scientific tools for reaching a conclusion and formulating a theory. Statement second, literary research consist of critical interpretation of an author's work to the exclusion of biography and editing of text. तो इसमें जो आपका दोनों स्टेटमेंट क्या है, दोनों की दोनों जो स्टेटमेंट है वह इनकरेक्ट दी गई है, यानी दोनों की दोनों इनकरेक्ट है, सही नहीं है। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, both statement first and second are incorrect. Next question है 65, Given below are two statement, तो दो स्टेटमेंट आपको मिलेगी। इसमें पहली क्या है, पहली स्टेटमेंट फर्स्ट जो दी गई है, linguist being primarily interested in the scientific study of language approach language dispanish, ये आपकी करेक्ट है। B statement second, linguist necessary polyglots who bring their own biases to language study. In the light of the above statement choose the most appropriate answer from the option given below. तो यह क्या है आपकी करेक्ट दी गई है, लेकिन स्टेटमेंट सेकंड इनकरेक्ट आपकी है। तो राइट आंसर क्या है आपका, option C, statement first is correct but statement second is incorrect. Next question है 66, which of the following are features of the theatre of the absurd 7। Question important है। फर्स्ट आपका दिया गया ए, ए है emphasis on the central role of God in the universe, right. B presentation of futile action devoid of any goals, right है। Portrayal of situation that point to the meaningfulness of life, wrong. D lacking in conflict and dramatic tension, E presenting players in a stasis or drift without definite roles, ये आपका राइट है। तो इसमें ए बी और डी आपका करेक्ट होगा। तो राइट आंसर क्या है इसमें, सॉरी इसका क्वेश्चन नंबर जो आपका 66 था, इसमें पूछा गया है which of the following are feature of the theatre of the absurd 7, यानी थिएटर, इसमें जो फीचर पूछे गए किसके, थिएटर ऑफ द एब्सर्ड 7 के पूछे गए हैं। ए है इसमें emphasis on the central role of God in the universe, wrong. B presentation of futile action devoid of any goal, right है। सी है portrayal of situation that point to the meaningfulness of life, wrong. D lacking in conflict and dramatic tension, ये भी करेक्ट है। ई दी गई है presenting players in a stasis or drift without definite rules, ये भी करेक्ट। तो इसमें ए आपका इसमें जो सही है आपका बी करेक्ट होगा, डी करेक्ट है और ई सही है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन बी है, B D E and only. Next question है 67, Who among the following is known to have used element from the Yakshagana tradition in his theatre? Option A बाद ऑप्शन ए है Badal Sircar, wrong. Option B Girish Karnad, right. C Mohan Rakesh Rakesh, wrong. D Mahesh Dattani, wrong. तो राइट आंसर क्या है, गिरीश कर्नाड इसका राइट आंसर होगा, option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 68। इस क्वेश्चन 68 फिर से आपका क्या है, मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन है, मिलान इसमें आपको करना है। तो मैच करना है लिस्ट फर्स्ट को लिस्ट सेकंड के साथ। तो पहले लिस्ट फर्स्ट में राइटर है और लिस्ट सेकंड में बुक दी गई है। तो ए है बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी क्या है, राजमोहन वाइफ्स हो जाएगा, और मुल्क राज आनंद ये हो गया अनटचेबल। और सी पर दिया गया आपका पंखुरी खान, तो पंखुरी जो खान है ये क्या हो जाएगी, ये हो गए द Revelation of an Orderly और कमला सतीनंदन, जो कमला सतीनंदन हो गया story from Indian Christian life. चलिए अब इसके जो सीक्वेंस है, क्वेश्चन नंबर 68 का ऑप्शन ए राइट है, ए का सेकंड, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ, डी का थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69, which of these UK universities are the first institutional incorporation of cultural studies? Option A Bath Spa University wrong, option B Oxford University wrong, option C University of Birmingham wrong, ये आपका राइट है। Option D Cambridge University right. तो कौन सी university? University of Birmingham right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 70, Which of these poets wrote a poem that served to inspire W.B. Yeats to write his own poem When You Are Old? Option A Francis Villon, wrong. Option B Pierre de Ronsard, right. Option C Edmund Spenser, wrong. Option D Heinrich Heine, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी राइट है, Pierre de Ronsard. Option number B right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 71, क्वेश्चन नंबर 71 है, Which of these does Meenakshi Mukherjee purpose as the possible target readership of early Indian English novel? Option A, a pan-Indian readership. Wrong. B, a localized Indian readership. Wrong. C, a Brit, a British readership. Right. D, the colonial administrator in India. तो इसमें a British readership और the colonial administrator in India इसमें सही होगा। तो सी और डी आपका करेक्ट है। राइट आंसर इसका ऑप्शन सी है, C and D only. Next question है 72, match list first with list second. तो आपको मिलान करना है लिस्ट फर्स्ट का लिस्ट सेकंड के साथ। लिस्ट फर्स्ट में पोइट है, लिस्ट सेकंड में लैंग्वेज दी गई है यानी भाषा। तो कौन से कवि की कौन सी भाषा थी ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन चलिए कौन से कवि की भाषा इसमें थी? ए दिया गया है चार्ल्स बोदरलेन। तो चार्ल्स बोदरलेन की जो लैंग्वेज थी वो फ्रेंच थी। हेनरिच हैनी की जो लैंग्वेज थी वो जर्मन थी और साइल्विया पाथ की इंग्लिश थी और जो जोशी मार्टी है उसकी लैंग्वेज स्पेनिश थी। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका दिया गया है क्वेश्चन नंबर 72। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन ए है, ए का सेकंड, बी का से, ए का फर्स्ट, बी का सेकंड, सी का थर्ड और डी का fourth. Same as it is आपका सेम है, जिसके सामने जो दिया गया है वही करेक्ट आपका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73, Which of these constitute the preoccupation of the protagonist of Upamanyu Chatterjee's English August? Option A दिया गया अब आपका marijuana right, B magic wrong, C monotheism wrong, D Marcus Aurelius right. तो इसमें ए और डी आपका करेक्ट होगा। राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन नंबर बी राइट है, A and D only right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 74, What was the name of the journal published from Bowling Green University beginning 1969 which carried essay on amusement park, comics and detective films? A. Journal of Mass Culture, wrong. B. Journal of Popular Culture. C. Journal of Public Culture, wrong. D. Journal of Culture Studies, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी राइट होगा, Journal of Popular Culture. Question number 74 का ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 75, Which of these best describe Shyam Salvadori's novel Funny Boy? Option A novel of manners, wrong. Option B sentimental novel, wrong. Option C coming of age novel, right. Option D picaresque novel, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी राइट होगा, coming of age novel. Next question है 76, Which of these question would cultural studies be most interested in asking? A. Who decided what is to be produced? Right. B. Who can afford the artifact? Right. C. How is the artifact marketed? Right. D. What is the register of speech in the artifact? Wrong. तो चूज करना आपको करेक्ट आंसर जो ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो ए बी सी तीनों के तीनों आपके करेक्ट है। राइट आंसर इसका ऑप्शन ए होगा, A B C only right. Next question है 77, Who among the following play the most significant role in mobilizing the concept of cultural intermediaries? A. A दिया गया Louis Althusser, wrong. B. Karl Marx, wrong. C. Pierre Bourdieu, right. D. Jurgen Habermas, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी राइट है, पायरी बोर्डियो। क्वेश्चन नंबर 77 का ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 78, From whom does Gayatri Chakravorty Spivak borrow the term subaltern? Option A Karl Marx, wrong. Option B Friedrich Engels, wrong. Option C Louis Althusser, wrong. Option D Antonio Gramsci, right. तो राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 78 का option D Antonio Gramsci right answer होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 79, Which of the following does the subaltern studies project contended? A. Traditional historiography celebrated the role of the subalterns. Subalterns wrong. B. Traditional history of India's freedom movement celebrate the contribution of select icons. Right. C. Traditional historiography highlights the dominant stand of India's freedom struggle. Freedom struggle correct. Subaltern studies historiography highlight the dominant stand of India's freedom struggle. Wrong. तो एक choose the correct answer from the option given below. तो कौन सा सही है इसमें? इसमें बी और सी स्टेटमेंट आपकी सही है। राइट आंसर ऑप्शन बी है। Next, क्वेश्चन है 80, Which of these did the Wood Dispatch 1844 seek to propagate? A. Impart Western knowledge to Indians. Right. B. Restrict access to English learning in India. Wrong. C. Educate British officer in Sanskrit and Persian. Wrong. D. Create a class of public servant. Right. तो इसमें ए और डी आपका करेक्ट होगा। राइट आंसर क्या है इसका? Option D, A and D only right है। क्वेश्चन नंबर 80 का ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 81। Question number 81, arrange the following periodicals in the is the chronological order in the which they are started publication. तो इसमें आपको अरेंज करना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर 81। चलिए पहले आपको दिया गया ए है the Spectator, B the Tatler, C the Rambler, D the Critical Review. तो इसमें जो इसका सीक्वेंस बनेगा वो क्या, सबसे पहले द टैटलर आया, द टैटलर के बाद द स्पेक्टेटर आएगा और स्पेक्टेटर के बाद द रैम्बलर और रैम्बलर के बाद आया द क्रिटिकल रिव्यू। तो इसका सीक्वेंस बनता है बी ए सी डी। चलिए देखते हैं कौन से ऑप्शन में आपको सेम सीक्वेंस मिलता है। सेम जो सीक्वेंस मिलेगा ये आपको ऑप्शन नंबर बी में मिलता है, B A C D. Question number 81 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 82, Who among these does Gabriel Garcia Marquez name right in the beginning of his Nobel Prize address? A. Ferdinand Magellan. A. Ferdinand Magellan right है। B. Christopher Columbus wrong. C. Marco Polo wrong. D. Antonio Pigafetta right. तो इसमें ए और डी आपका करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 82 का ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 83। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ गया 80। क्वेश्चन नंबर 83 है, which of these constitute the only extant trilogy from ancient Greek tragedy. Question number 83 important question है। ऑप्शन ए है King Oedipus, Oedipus at Colonus, Antigone wrong. Option B, option B है Agamemnon, Chloepori the Eumenides right. C Agamemnon, Orestes the Eumenides wrong. D King Oedipus, Orestes, Antigone wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी करेक्ट है क्वेश्चन नंबर 83 का। नेक्स्ट 84 क्वेश्चन है, मिलान करना आपको, मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन है, मिलान इसमें करना है। लिस्ट फर्स्ट को लिस्ट सेकंड से मैच करना है। तो लिस्ट फर्स्ट में क्या दिया गया आपको? लिस्ट फर्स्ट है आपकी ऑथर यानी जो लेखक है, और लिस्ट सेकंड है फॉर्म। तो ऑथर को फॉर्म के साथ मैच करना है। चलिए पहले आपको दिया गया पिंडर, पिंडर आपका हो जाएगा एपिनीशिया। बी है मिनांदर, मिनांदर जो है मिनांदर हो गया न्यू कॉमेडी, और जो सैफो है सैफो, सैफो आपका हो गया लायरिक पोएट्री, और डी आपका बचता है अरिस्टोफेनिस, अरिस्टोफेनिस अरिस्टोफेनिस आपका है ओल्ड कॉमेडी। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है 84 का, 84 का सीक्वेंस बना, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है। ए का फर्स्ट, बी का फोर्थ, सी का थर्ड और डी का सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है 85, Which of these does the book How to Read Donald Duck identify as an important element in its analysis of imperialist ideology in the Walt Disney comic book? Option A है impoverished lower, impoverished royalty, wrong. Option B noble savage, right. Option C scientific magic, wrong. Option D heartless civilization, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी राइट होगा, नोबल सैवेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है 86, match list first with list second, यानी मिलान करना आपको लिस्ट फर्स्ट का लिस्ट सेकंड के साथ। लिस्ट फर्स्ट है प्ले, लिस्ट सेकंड है प्ले राइट, तो प्ले का प्ले राइट के साथ आपको मैच करना है। सबसे पहले दिया गया बर्टोल्ट ब्रिच्ट, ये आपका हो जाएगा लाइफ ऑफ गैलीलियो। फिर आपका है टेनिस विलियम्स, ये हो जाएगा cat on a hot tin roof. C है वैक्लेव हैवे, वैक्लेव हैवेल क्या हो गया टेम्पटेशन। और अगस्त स्ट्रिंडबर्ग आपका हो जाएगा मिस जूलिया। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है वो बना ए का सेकंड, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ और डी का थर्ड। क्वेश्चन नंबर 86 का ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, Which of these play by Girish Karnad shares its themes with Thomas Mann's The Transposed Heads? Option A, option A है Hayavadana, right. Option B Yatri, wrong. Option C Nagamandala, wrong. Option D Tel Danda, wrong. तो राइट आंसर क्या है? हयावदना राइट आंसर होगा। 87 का ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88, with which of these is Ngugi wa Thiong'o generally associated? तो किसके साथ एसोसिएट हुआ था? Option A decolonising the state, wrong. Option B decolonising the mind, right. Option C decolonising the body, wrong. Option D decolonising the polity, wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन बी राइट है, decolonising the mind. Question 88 का ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 89, मैच करना आपको लिस्ट फर्स्ट को with list second. List first आपकी नोवेल है और लिस्ट सेकंड ऑथर है, तो नोवेल का ऑथर के साथ आपको मिलान करना है। चलिए अब देखते हैं इसमें डॉन क्विक्सोट, डॉन क्विक्सोट हो गया आपका मिगुएल डी कैरवेंट्स। बी है the sorrow of young Werther, ये हो जाएगा गोथी। सी है लोस्ट इल्यूजन, लोस्ट इल्यूजन आपका हो गया होनर डी बेलजेक। और डी है epitaph of a small winner, ये आपका हो गया मचाडो डी एर्सिस। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, ए का फोर्थ, बी का थर्ड, सी का सेकंड और डी का फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है 90, Charles Lamb used the pseudonym Elia for writing in which of the following periodicals? Option A London Magazine, right. Option B the Edinburgh Review, wrong. Option C the Quarterly Review, wrong. Option D Athenaeum, wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन ए राइट है, लंदन मैगजीन। क्वेश्चन 90 का ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 91, in Mister Bennet and Mrs Brown Virginia Woolf. Option A respond to E M Forster remark on character in fiction, wrong. Option B criticise book buying preferences of the educated English class, wrong. Option C analysis the state of modern fiction by contrasting two generation of writer, right. Option D present modernity as a stable and coherent project uniting all artist, wrong. तो राइट आंसर क्या है आपका? ऑप्शन सी राइट होगा 91 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 92, In Politics and the English Language, which two of the following tricks are mentioned by George Orwell as bad habits of English use? A. Obsolete words, obsolete word wrong. B. Pretentious diction right. C. Dying metaphors right. D. False modifiers wrong. तो इसमें बी और सी आपका राइट होगा, तो करेक्ट आंसर आपको चुनना होगा। ऑप्शन ए है A and B only wrong. Option B B and C only right. Option C B and D only wrong. Option D C and D only wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी राइट है, बी और सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 93, क्वेश्चन नंबर 93, मैच करना आपको लिस्ट फर्स्ट को लिस्ट सेकंड के साथ, तो मिलान करना है। ये भी आपका लिस्ट फर्स्ट दी गई है जिसमें आपको एसे दिया गया और लिस्ट सेकंड है असिस्ट, तो एसे का साथ असिस्ट के साथ आपको इसमें मैच करना है। चलिए इसमें दिया गया लिस्ट फर्स्ट एसे और लिस्ट सेकंड असिस्ट। ए है the Tory fox hunter, the Tory fox hunter हो गया Joseph Addison. What I believe यह हो गया E M Forster. The death of moth ये हो गया वर्जीनिया वुल्फ और ऑफ एम्बिशन फ्रांसिस बेकन। तो इसका जो राइट आंसर होगा 94 का ऑप्शन सी करेक्ट है। ए का सेकंड, बी का थर्ड और सी का फोर्थ, डी का फर्स्ट। नेक्स्ट 94 क्वेश्चन है, arrange the following characters in their chronological sequence of appearance. A Mirabell wrong, A दिया गया मीराबेल, तो इन्हें अरेंज करना है। B Shylock, C Jimmy Porter, D Sir Epicure Mammon. तो चूज द करेक्ट ऑप्शन दिया गया आपको। तो इसमें सबसे पहले आएगा साइलोक, साइलोक के बाद आएगा सर एपिक्योर मैमोन, देन आपका मीराबेल और मीराबेल के बाद आएगा जिमी पोर्टर। तो इसका सीक्वेंस बनता है B D A C. Question 94 का ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95, Which two of the following concept are deployed in the work of Fredric Jameson? A. Pastiche, B. Hyperreal, C. Schizophrenia, D. Habitus. ये आपको दिया गया। तो इसमें से पूछा गया कि कौन कौन सा इसमें सही है। तो सही एक तो पैस्टिज है और दूसरा आपका साइजोफिलिया है। तो ए और सी आपका करेक्ट है। Right answer option number D होगा। नेक्स्ट 96 क्वेश्चन है। Question number 96, arrange the following play in their chronological sequence. तो क्रोनोलॉजिकल और सीक्वेंस में आपको लगाना है। ए दिया गया है Sergeant Musgrave's dance, B the playboy of the western world, C look back in anger, D man and Superman. तो सबसे पहले मैन एंड सुपरमैन आएगा, इसके बाद आएगा the playboy of the western world, then आएगा सर्जेंट मसग्रेव्स डांस और इसके बाद लुक बैक इन एंगर। तो इसका सीक्वेंस बनता है D B A D B C A, option C correct है क्वेश्चन 96 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97, मैच करना है आपको लिस्ट फर्स्ट का लिस्ट सेकंड के साथ मिलान करना है। लिस्ट फर्स्ट आपकी टेक्स्ट है, लिस्ट सेकंड ऑथर है, तो कौन से ऑथर का कौन सा टेक्स्ट है ये मैच करना है। ए मॉडर्निटी एट लार्ज, ये हो गया A Appadhari, B tourist gaze, ये हो गया J Ury, C culture and imperialism, ये हो जाएगा ई डब्ल्यू शे, और डी है द ब्लैक जैकोबियन, ये हो गया सी एल आर आर जेम्स। तो इसका सीक्वेंस बनता है ए का फोर्थ, बी का फर्स्ट, सी का सेकंड और डी का थर्ड। 97 का ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98, क्वेश्चन नंबर 97 हो गया, अब है 98। What might the speaker mean when he addressed time in a Shakespearean sonnet and declares that I will be true despite thy sight and thee? A. Times preserve human life. Wrong. B. With time comes change. Right. C. Time creates opportunity. Wrong. D. Time remove human life. Right. तो इसमें बी और डी आपका करेक्ट होगा। तो राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर 98 का ऑप्शन सी करेक्ट है, बी और डी। बी और डी क्या होगा इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99, which two of the following stage direction are from Harold Pinter's the birthday party? A the living room of a house on a seaside town, correct है। B a garbage pail on the ground next to the porch steps, wrong. C a light show from upstairs bedroom lower floor windows being dark, is wrong. D he hangs the drum around his neck, tap it gently with the stick, then marches round the table beating it regularly, right. तो इसमें कौन कौन सा सही है? ए और डी आपका करेक्ट होगा। राइट आंसर क्या है इसका? Option A. Question number 99 का ऑप्शन ए करेक्ट है, A and D only. Next question है 100, arrange the following lines of poetry in their chronological sequence. A.
An aged man is but a paltry thing. B, the world is too much with us. C, daddy I have had to kill you. D, after great pain a formal feeling comes. तो इसमें अरेंज करना है, तो सबसे पहले आपका आएगा the world is too much with us, इसके बाद आया आफ्टर, इसके बाद क्या आएगा after great pain a formal feeling comes, then आपका आएगा A, an aged man is but a paltry thing, then last में आएगा C, daddy I have had to kill you. तो इसका जो सीक्वेंस बनता है वो बना आपका B D A C. Question 100 का जो कि लास्ट क्वेश्चन आपका, इसका right answer option number A है, बी डी ए सी। चलिए आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ओल्ड पेपर वाले जो क्लासेस है वो कैसी लग रही है, कैसे आपको क्वेश्चन। चलिए जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल को Subscribe करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.